जाएग नमित्रो मैं डॉक्तर सुषिस्गतेर जेन कॉलेज मदवणी जोग्रफीट डिपार्टमेंट में केस्ट असिस्टेंट को रखेसर हूं आज हम आप लोगों को एक माना करचांस वाली संपू प्रचेपकी रचना कीजिए कुछ आंतरा दिया गया है जिसमें मांपनी दिया गया है मानक अफ्षांस जो है 45 गुटर का विस्तार जीरो से 75 गुटरी अफ्षांस तथा सब्सक्राइब करते हैं कि तो बहुत बड़ी है तो इसके लिए करते हैं कि मांपनी के आधार पर यानि जो इसमें दी गई है उसके सहायता थे हम उसकी त्रिजिया को रेडियूस कर लेते हैं तो इसको निकालने के लिए हैं लगुटरी प्रचेपकी त्रिजिया के जो आर है तो उसको निकालने के लिए पर्मना होता है फिर्धिवी की वास्तविक त्रिजिया बटा दी गई मांपनी का हर तो प्रिजिवी की वास्तविक त्रिजिया जो है कि अब 5.29 सेंटिमीटर त्रिजिया लेकर हम प्रचेपकी रचना करेंगे तो इसका फर्स्ट वी थी जो फर्स्ट में जो है इस पाइफ वाइंट तू नाइन सेंटिमीटर यानि जिख सकते हैं तो फाइफ प्रफ्वाइट सेंटिमीटर का एक सवरल रेखा एबी भीजे अन इस एबी रेखा को आधार मानकर एक यंदर बिंदू से क्या किया किये एक बिद का चतुर्थांस खीचे जो की यह जो की स्कुष्टी बिंदू पे काचती है और इस चतुर्थांस पे क्या करते हैं कि 90 दिले के आंगल बनाते हैं तो यानि कि यह हो गया कि पूल जो देख रहे हैं यानि 90 का जो फूल बना वह बना गया तो दिले कि यह जो बना दिए नाइटेगरी आएंगे का अब यहां पे क्या है कि इसके आधार पे हम क्या करते हैं कि अब यहां पे पूस्ट्यान में जो दिया गया है 15 दिए उन्ट्राव तो पंद्रा दिए अंत्राल हुए वाधार रेखा माले में अधी बिनदू से बहुत से लिए तो यहां कि मिन्दू पर जो गाले कि यह 15 बिनदू पर यांए यह पंदरा दिए जो हो किया पो गई इसका पंद्रा डिरी हैं अब क्या करते हैं कि इसके बाद जो आपके प्रछेत में मानक अक्षांत है तो 45 डिरी आनि ये वी रेखा को आधार लेते होगे इसके बाद इसको क्या किया जाता है कि आपने दिवाइडर पर डिवाइडर डिवाइडर पर क्या किजिए कंपास से आप बीडी रेखा को बीडी रेखा को कंपास में माम लेजिएगा बीडी तो इसके बराबर मात के क्या करते हैं एक के अंदर से क्या करेंगे कि एक जो है बीडी रेखा के बराबर खीच देते हैं और तो क्या करेंगे कि इसके पाद ये यानि ये रेखा को आधार लेकर ये रेखा को आधार माने पर ये बिन्दू पर इसको क्या करते है थेना पाराबर में जो करते हैं यह इसको इसको आउंड़ अब इसको क्या करते हैं पर्ष्ट जो है पर्ष्ट का काम खत्म हो गई अब आप सेकेंड पर चलेंगे तो सेकेंड पर क्या करते हैं कि एक सरल रिखा यानि नौर्थ से साउठ डायरेक्टर में इक सरल रिखा खीच देंगे पी से दूरी को माप लेते हैं अपने जिवाई और समतास भी दूरी के बराबर यानि इसको इस परकारते एक और विट्थ खीच लेंगे तो यानि वाले जहां से और विट्थ खीच लेंगे उसको क्या करेंगे कि इसको पी देस लिखेंगे और जहां यहां यह खीच रहे हैं यह जो देख रहे हैं यह प्रदर्सित करती है और या जो इसका मानक अक्षांट है और चले करते हैं और नीजे के तरफ चलेगा तो वाठेगी यह क्वंडरा को पढ़ेंगी तो पैटालीच और चलेके और दूसरा जो कि आपने यहां देखा कि क्टाइब कि काट दिया गया यहां जो है कि क्या करते है कि पी-डेस केल से परतिय वी जितनी कटी है उसे क्या करते हैं और दिट खीच देते हैं और फिर यहां तो यादि पच्छांस्प्रीट को क्या करते हैं क्या क्या करते हैं और यहां क्या क्या करेंगे यानि 75 दिग्री से 75 दिग्री पच्छिल से यहां यहां तो पांच बार यहां तो इस तेंट्रल मेरीडियन से 5 पूरब की तरफ काटेंगे और पांच बार जो है पच्छिन की तरफ मानक अप्छांस पे यानि 45 की दिया तो एच आइच आइड़ी के बराबर क्या करते हैं कर दिए यहां तो पिर यहां भी एचाइड़ी के बराबर काटते हैं कि यहां कटी पिर इसके अदर से यहां कटी और यहां कटी है उसी परकार अब क्या करेंगे कि दाहिना बाया साइड में है यहां ते यहां ते कि यहां कटी और यहां कटी इसके बाद क्या करते हैं यहां कि आपने स्केल से जहां जहां कटी है तो इससे परकार से यहां लब किचते पिर इस प्रेट से मिलाते हुए यहां किच देते हैं पिर यहां किच देते हैं इस प्रकार से इस दिए जाएगी पीडिया कि इस प्रकार से सभी देशा कि देने के बाद क्या है कि अब इसके जो भैलू को लिखते हैं यह जो होगा कि वह जीरो डिवी आफ्षांस दोगी यहां पंद्रफ दिग्री फॉल्टि है एक है और सेवेंटी फाइब डिग्री नोट इधर से बिलेगे जीरो पंद्रा तीस प्रदालीस साथ पचा तर्म अब चलिए इस टूबेस्ट में तो पेस्ट में जैसे देख्टे हैं इधर से ब्रफ यानि कि जब आप देखें आपके पाया उत्री गुलांस के कि दाहिना साइड में इस्ट होगी तो यहां 75 से हम चलेंगे तो 75 75 से पंद्रा माइनस यारी बेस्ट टू इस चलते हैं तो माइनस होगी है तो यहां 75 होगे 75 से पंद्रा माइनस करेंगे तो फिटीन होगी और फिटीन माइनस करेंगे और फिर जीरो से क्या होगा है कि अब चलेंगे तो बढ़ते जाहेगी अब यहां जो इसका टाइटल होगा तो फिर में लिखिएगा और बरा लेटर में लिखिएगा कि जब तो कौन सा प्रजेक्ता ना तो अब देखिए इसको हम पनाते कैसे है और इसकी पहचान क्या है और इसका उप्योग कैसे करते तो देखिए इसकी पहचान है कि तो जितने भी देखा इस पर खीची जाती है और यह जो है कि सरल रेखा के रूप में होती है पर्छेत में धुरूब जो होती है चांप के रूप में होती है जब कि बास्ताविक प्रितिवी पर जो होती है डॉट में विंदू पर दूब होती है अब चलिए संपूर पर काटती है और इसका पांचमा जो गुन है किसी एक अपछांस ब्रित पर देशानता रेखाओं के बीच की दूडि समान होती है अगर हमने जीडियो डिए तो यहां जितने भी देशांता रेखा यानि कि यहां ते दूडियों प्रतेक की दूड्य क्या होगा तो यह क्या है अब देखें का गुन धर्ब क्या है तो एक मानट आप चांस पर आ इसके मापनी में विक्रतियां आ जाती है आपनी बास्त्रविक मापनी से बड़ी हो जाती है अब देखिए लिक्या है समस्ष देशांतर देखाओं पर मापनी सुध होती है इस कारण देखा पर मापनी सुध होती है इस कारण से इसको संदूरस परछेब भी कहा जाता है संदूरस्त प्रचेव भी कहा जाता है अब देखिए कि इसका तीसरा पॉइंट है काता है कि मानक अप्छांत पर मांपनी एवां आकिर्थी सुध होती है जो देश होगी उसकी आकिर्थी भी सुध होगी और उसकी मापनी यानि इसके पर चौथा देखिए इस परचेव पर सिर्स एक गोलार्थ के रूप में दिखायाता है जयनी कि इस परचेव परसुद है या तो उत्री गोलार्थ या धठनी और देखित कर सकते हैं कि इसका उप्योग कहा करते हैं तो इसका अधिक्दर उप्योग जो होता है मद आक्छांत है छोटे-चोटे-देशों के मांजित बनाने के लिए इसका उप्योग किया जाता है। जैसे खास करके ये देश देखिएगा तो जो मत अक्षांसिय छहत्र में पर्फा आँ वहां पहुत चोटा-चोटा देश है जिसकी मांजित्र बनाने के लिए एक मांजित्र के बनाने के लिए एक मांजित्र वाली संभू पर्षेट की रचना करते हैं मेरे वीडियो अगर आप लोगों को सही लगे तो इसको सब्सकाइब कीजिए लाइक कीजिए कॉमेंट कीजिए और अपने मित्रों में जितने अधिक अधिकूर्ण सब्सक्राइब रपाईए जिसके कारण हमारे होसला और बढ़ेगी तो हम अच्छे अच्छे वीडियो आपके विस्त लाते रहेंगे थैंक यू